अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप सभी से कुछ ज़रूरी बात कहना चाहती हूँ। वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें। Hindi Quran Girl इस चैनल को एक साल से ज़्यादा का समय हो चुका है। इस चैनल के माध्यम से मैं अरबी कुरान का हिंदी अनुवाद आप सभी के सामने पेश कर रही हूँ, जो मेरे सवाब जारिया का एक ज़रिया है। Surah Al baqarah, ये सूरा लगभग एक साल से मैं आपके सामने हिंदी में पेश कर रही हूँ। कई मुश्किलें आई और मैंने हार नहीं मानी। एक जज्बा के साथ उन लोगों के लिए अरबिक कुरान को हिंदी में अनुवाद करके उसको समझकर उन लोगों के लिए सामने लाई जो मेरी ही तरह कुरान तो पढ़ते ही है, परंतु उसका अनुवाद समझने में गाफिल रहते हैं। बचपन से मैं भी चाहती थी कि अरबिक में हम जो पढ़ते हैं वो क्या है, और फिर एक जागरूकता हुई कि मुझे भी हिंदी अनुवाद में कुरान पढ़ना है और जानना है कि कुरान में अल्लाह क्या कहता है। इसी तरीके से और कई सवाल मन में उठते और जवाब जानने की उत्सुकता बढ़ती रहती कि हम दुनिया में क्यों आए, किस लिए आए और फिर हम मर क्यों जाते हैं, मरने के बाद क्या होता है। और कुरान को लेकर काफ़ी कुछ सोचा करती थी कि गैर मुस्लिम आखिर क्यों ये कुरान पढ़कर इस्लाम को अपनाते हैं। ये सारी जानकारी हासिल करने में काफ़ी वक्त लगा और अभी भी मैं बहुत कुछ सीखने के लिए पीछे हूँ। इंशाअल्लाह आप सभी मेरे लिए दुआ करें और मुझे सपोर्ट करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और आज अल्हम्दुलिल्लाह Surah Al baqarah की आखिरी आयतें आपके सामने हिंदी अनुवाद लेकर आई हूँ। उम्मीद है जिस तरह मैंने कुरान को आपके सामने पेश किया है आपको पसंद आया हो और समझ भी। और इंशाअल्लाह मैं आगे भी आपके लिए अपनी छोटी छोटी कोशिशें करती रहूँगी। Surah Al baqarah के बाद वाली सूरा सूरा आले इमरान आपके सामने पेश करूँगी। इंशाअल्लाह आप सभी से गुजारिश है मेरे लिए दुआ करें। फ़िलहाल Hindi Quran Girl ये चैनल मेरे लिए एकमात्र ऐसा चैनल है जिसके ज़रिए मेरे आमाल नामे में सवाब जारिया लिखा जाएगा। मेरी वीडियोस को जितने लोग देखेंगे इंशाअल्लाह उसका सवाब अज्र क़यामत तक मुझे आपको मिलता रहेगा। इसलिए उम्मीद करती हूँ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Surah Al baqarah आयत नंबर दो सौ बयासी से लेकर दो सौ छियासी तक अल्लाह के नाम से जो अत्यंत कृपाशील और दयावान है। है ईमान लाने वालों, जब तुम किसी नियत समय के लिए आपस में उधार का लेन देन करो तो उसे लिख लिया करो। चाहिए कि कोई लिखने वाला तुम्हारे बीच इंसाफ के साथ लिख दे। किसी लिखने वाले के लिए यह सही नहीं है कि जैसा कुछ अल्लाह ने उसे सिखाया है उसके अनुसार लिखने से किनारा खींचे।
उसे लिख देना चाहिए और दस्तावेज का लेख बोलकर वह लिखाए जिस पर हक आता है। और उस अल्लाह का जो उसका रब है डर रखना चाहिए और उसमें कोई कमी ना करनी चाहिए। और यदि वह व्यक्ति जिस पर हक आता है कम समझ या कमज़ोर हो या बोलकर दस्तावेज ना लिखा सकता हो तो चाहिए कि उसका सरपरस्त इंसाफ के साथ बोलकर लिखा दे। और अपने पुरुषों में से दो गवाहों की गवाही करा लो, और यदि दो पुरुष ना हो तो एक पुरुष और दो स्त्रियां जिन्हें तुम गवाह होने के लिए पसंद करो गवाह हो जाए, ताकि यदि एक गलती करे तो दूसरी उसे याद दिला दे। और जब गवाहों से गवाही के लिए कहा जाए तो उन्हें किनारा नहीं खींचना चाहिए। और मामला छोटा हो या बड़ा, समय की नियुक्ति के साथ उसे लिखने में आलस्य से काम ना लो। यह अल्लाह की दृष्टि में सबसे अधिक न्यायसंगत और गवाही अधिक ठीक रखने वाला तरीका है और इसमें तुम्हारे किसी संदेह में न पड़ने की अधिक संभावना है। हाँ, यदि नगद सौदा हो तो उसके ना लिखने में तुम्हारे लिए कोई दोष नहीं, और जब सौदा करो तो गवाह कर लिया करो। किसी लिखने वाले को और किसी गवाह को हानि ना पहुंचाई जाए। यदि ऐसा करोगे तो यह तुम्हारी बड़ी अवज्ञा होगी। अल्लाह का डर रखो, अल्लाह तुम्हें शिक्षा देता रहा है और अल्लाह हर चीज़ को जानता है। और यदि तुम सफ़र में हो और किसी लिखने वाले को ना पा सको तो गिरो हाथ में रखकर मामला कर लेना चाहिए। फिर यदि एक ने दूसरे पर इत्मीनान कर लिया है तो जिस पर विश्वास किया है उसे चाहिए कि वह अपने विश्वास पात्र होने को सिद्ध कर दे और अल्लाह का जो उसका रब है डर रखे। और गवाही को ना छिपाओ, जो उसे छिपाए तो निश्चय ही उसका दिल गुनाहगार है। और अल्लाह जो कुछ तुम करते हो उसे जानता है। जो कुछ आकाशों में है और जो कुछ धरती में है सब अल्लाह ही का है। जो कुछ तुम्हारे मन में है तुम व्यक्त करो या उसे छिपाओ, अल्लाह उसका तुमसे हिसाब लेगा। फिर जिसे चाहेगा क्षमा करेगा और जिसे चाहेगा यातना देगा। अल्लाह को हर चीज़ का सामर्थ्य प्राप्त है। रसूल उस चीज़ पर ईमान लाया जो उसके रब की ओर से उस पर उतारी गई, और ईमान वाले भी ईमान लाए। ये सब अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, उसके रसूलों पर ईमान लाए। ये कहते हैं हम अल्लाह के रसूलों में से किसी के बीच अंतर नहीं करते। और उन्होंने कहा हमने सुना और पालन किया। हमारे रब, हमें तेरी ही क्षमा चाहिए और तेरी ही ओर लौटना है। अल्लाह किसी पर उसकी शक्ति से बढ़कर जिम्मेदारी का बोझ नहीं डालता। उसने जो कमाया उसी का है और उसने जो बुराई समेटी उसका बवाल भी उसी पर है। हमारे रब, यदि हम भूल जाएं या चूक जाएं तो हमें ना पकड़ना। हमारे रब, हम पर भारी बोझ ना डालना जैसा तूने हमसे पहले लोगों पर बोझ डाला था। हमारे रब, हम पर ऐसा बोझ ना डाल जिसके उठाने की हमें शक्ति नहीं। हमें क्षमा कर दे और हमें ढांक ले और हम पर दया कर। तू हमारा स्वामी है, अतः काफ़ी लोगों के मुकाबले में हमारी सहायता कर।